Hi everyone, welcome to my YouTube channel Siksha Diksha. तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की अपनी वीडियो। उससे पहले मैं बता दूं, अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पे प्रेस कर लीजिए और मुझे आप Instagram पे फॉलो कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आज की जो हमारी वीडियो है वो है बहुत ही इंपॉर्टेंट current affairs. तो गाइज, जैसा आप लोग जानते हैं कि बहुत सारी चीज़ें हैं जो हाल ही में हो रही हैं, तो हम लोगों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है कि इन सारी चीज़ों को हम लोग पढ़ें, अच्छे से समझें, क्योंकि ये सारी चीज़ें जो हैं आपके एग्ज़ाम्स के बिहाफ से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये जो आज आप current अफेयर देख रहे हो, ये मार्च का कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर है, ठीक है, जो कि मैंने स्पेशली आप लोगों के लिए जिसके क्वेश्चन रखे हैं। तो ये current affairs आपके एग्ज़ाम के पर्पज़ से बहुत ही ज़्यादा जो है बेनिफिशियल है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की अपनी वीडियो। तो जैसा कि मैंने बताया कि इसमें आपको मार्च के current affairs मिलेंगे और बहुत ही इंपॉर्टेंट current affairs हैं, ठीक है। कुछ ऑबिचुरीज हैं, कुछ कोरोना रिलेटेड क्वेश्चंस हैं जो कि इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम्स में भी बहुत ज़्यादा पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो चलिए देखिए, पहला क्वेश्चन है, कह रहा है कि आध्यात्मिक संगठन ब्रह्म कुमारी की किस प्रशासिका का हाल ही में निधन हुआ, ठीक है। तो जो ब्रह्म कुमारी चलता है, आप लोगों ने, कई लोगों ने देखा भी होगा और कई लोग शायद जुड़े भी हुए होंगे। तो उनकी जो प्रशासिका थी जिनका नाम है राजयोगिनी दादी जानकी, ठीक है, इनका नाम था दादी जानकी। इनका अभी हाल में ही निधन हुआ। इनकी जो उम्र थी, जो इनकी एज थी, वो थी 104 वर्ष। इनको हाल ही में माउंट आबू के एक हॉस्पिटल में एडमिट कराया गया था और वहाँ पे इनकी डेथ हुई, ठीक है। तो इनकी एज थी 104 वर्ष। इन्होंने 23 वर्ष की उम्र से ही जो आध्यात्मिक पथ था उसको हम कह सकते हैं कि ज्वाइन कर लिया था, ठीक है। 21 वर्ष की ही उम्र से लगभग कर लिया था, 23 क्या बोले, 21 वर्ष की ही उम्र से कर लिया था। तो ये आध्यात्मिक संगठन ब्रह्म कुमारी की प्रशासिका थी दादी जानकी, जिनका हाल ही में क्या हुआ, निधन हुआ, ठीक है, 104 वर्ष की उम्र में। चलिए उसके बाद एक और ऑबिचुरी है, ये भी आपके लिए इम्पोर्टेंट है। पद्म विभूषण से सम्मानित किस भारतीय चित्रकार का चौरानवे साल की उम्र में निधन हुआ, ठीक है। तो इनका नाम है सतीश गुजराल, ठीक है, सतीश गुजराल या सतीश कुमार गुजराल। तो ये जो हैं सतीश गुजराल जी, ये आपके पूर्व प्रधानमंत्री इंद्र कुमार गुजराल के भाई भी थे, ठीक है, आपको पता होगा इंद्र कुमार गुजराल जी के बारे में, उनके भाई भी थे और ये पद्म विभूषण से सम्मानित भारतीय चित्रकार भी थे। इनको उन वर्ष 1999 में पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था। इसके अलावा इनको और भी कई बार जो है चित्रकार की चित्रकार का पुरस्कार दिया गया था, ठीक है, और वर्ष 1999 में पद्म विभूषण से भी सम्मानित किया गया था। नाम याद रखिएगा सतीश गुजराल, ठीक है, इंद्र कुमार गुजराल के भाई थे। चलिए उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरकार ने थ्री प्लाई फेस मास्क की कीमत 30 जून तक कितने रुपए तय की है? तो देखिए था क्या कि बहुत सारी चीज़ें जैसे कि सैनिटाइजर्स हैं, फेस मास्क हैं, उन सब की बहुत ही ज़्यादा कालाबाजारी होने लगी थी, वो बहुत ही ज़्यादा हाई प्राइस पे सेल किए जाने लगे थे, ठीक है। तो सरकार ने इस चीज़ को रोकने के लिए, इस चीज़ को कंट्रोल करने के लिए इनकी एक जो है एम आर पी तय कर दी, जो कि इससे ज़्यादा जो है ये नहीं बेचा जा सकता, जो कि है सोलह रुपये, ठीक है। तो सोलह रुपये से ये जो ऊपर में ये थ्री प्लाई फेस मास्क जो है नहीं बेचा जा सकता, ठीक है। फेस मास्क आपके कई तरीके के आते हैं, जिनमें कई तरीके के डबल लेयर वाले, ट्रिपल लेयर वाले, ठीक है। तो वो हर तरह के होते हैं और उन सब की अपनी अपनी टाइमिंग होती है कि ये फेस मास्क इतनी देर के लिए यूज़ किया जा सकता है, ये इतने टाइम तक के लिए यूज़ किया जा सकता है। और कुछ होते हैं जो रीयूजेबल होते हैं, जो वॉशेबल क्लोथ्स के बने होते हैं, उनको भी अगर आप थोड़ी देर यूज़ करने के बाद उनको अच्छे से धो करके सैनिटाइज़ कर लेते हैं तो फिर आप उसको रीयूज़ कर सकते हैं। लेकिन कुछ मास्क होते हैं जो कि सीधे आपको उसको डिस्पोज करना होता है, ठीक है। तो कई तरीके के मास्क अवेलेबल होते हैं। तो यहाँ पे जो आपके थ्री प्लाई फेस मास्क की बात की गई है, उसकी जो अमाउंट तय किया गया वो सोलह रुपये तय किया गया। और ये ऐसा क्यों किया सरकार ने? क्योंकि मास्क की बहुत ही ज़्यादा कालाबाजारी की जा रही थी, सैनिटाइज़र्स की भी बहुत ही ज़्यादा महंगे प्राइस पे बेचे जा रहे थे, ठीक है। ओके, अब उसके बाद थोड़ा सा एक चीज़ और बता देते हैं, सैनिटाइज़र्स में जो मेन इंग्रेडिएंट यूज़ किया जा रहा है आपका, जो कि ठीक है, आपने देखा होगा सैनिटाइज़र हर जगह बोल रहे हैं ना, सैनिटाइज़र्स का यूज़ कीजिए। आप लोगों से भी ये चीज़ बोली गई है कि जितना हो सके अपना हैंड वॉश करते रहिए, उसके साथ में सैनिटाइज़र्स का यूज़ कीजिए। तो उसका जो मेन इंग्रेडिएंट होता है वो होता है सोडियम हाइपोक्लोराइड, ठीक है। तो सोडियम हाइपोक्लोराइड होता है इसका मेन इंग्रेडिएंट, ठीक है। चलिए नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, विश्व रंगमंच दिवस यानी कि वर्ल्ड थिएटर डे जो है वो पूछ रहे हैं कि प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है, ठीक है। तो ये जो आपका वर्ल्ड थिएटर डे है ये प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है, तो ये मनाया जाता है 27 मार्च को, यानी कि 27 मार्च को, ठीक है, 27 मार्च को मनाया जाता है। इसका उद्देश्य यही है कि भाई रंगमंच से संबंधित जितने लोग हैं उनको भी वो भी प्रोग्रेस करें, इसके साथ जो थिएटर है थिएटर को एक अच्छा लेवल प्रदान किया जा सके, ठीक है। बहुत सारे लोग हैं जो कि एक्टिंग से पहले थिएटर्स वगैरह से जुड़ते हैं, तो ये अपने आप में एक बहुत ही अच्छी चीज़ होती है और थिएटर्स में जो एक्टिंग होती है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छे लेवल की होती है। तो इस वजह से ये जो वर्ल्ड थिएटर डे है ये कब सेलिब्रेट किया जाता है, 27 मार्च को सेलिब्रेट किया जाता है। हालांकि है क्या कि बहुत सारे डे वगैरह जो सेलिब्रेट किए जाते थे इंडिया या फिर अदर कंट्रीज़ में भी, ठीक है, या वर्ल्ड से रिलेटेड जो भी थे, तो वो आप जानते हैं कि ये जो आपके कोरोना वायरस चल रहा है इसकी वजह से बहुत ही ज़्यादा चीज़ें ख़राब हो चुकी हैं। और आप लोगों से, सब लोगों से मेरी एक ही विनती है कि प्लीज़ जितना हो सके फॉलो कीजिए जितनी भी गाइडलाइंस है सरकार की तरफ से दी गई, जैसे कि आप अपने हाथ को साफ़ रखिए, सैनिटाइज़र्स का यूज़ कीजिए, इसके साथ सोशल डिस्टेंसिंग रखिए, यानी कि आप लोगों से ना मिले, ठीक है, और हाथ वगैरह भी ना मिलाएं, जितना हो सके नमस्ते वगैरह ही कर लीजिए दूर से, और लगभग कम से कम बोलते हैं कि एक मीटर तक की दूरी रखिए। तो जितना हो सके, अगर बिल्कुल ज़रूरी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो तभी अपने घर से बाहर निकलिए, अदरवाइज़ आप घर पे ही रहिए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें करके हम लोग क्या कर सकते हैं, कोरोना वायरस की जो चेन है उसको ब्रेक कर सकते हैं। और इसको ज़्यादा से ज़्यादा फॉलो करने की कोशिश कीजिए, क्योंकि ये जो चीज़ है बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। आप लोगों ने देखा ही होगा कि बाकी जो आपकी यूरोपियन कंट्रीज़ हैं उनमें अब क्या हालात हो रहे हैं, ठीक है। आपका इटली हो, चाहे आपका यूएस हो, या फिर आपका अ, कोई भी कंट्री की बात कर ले, जैसे स्पेन हो गया, ठीक है, ईरान हो गया, इन सब देशों में कैसे क्या हालात हैं, ये सारी चीज़ें आप लोग खुद ही देख रहे हैं, ठीक है। चलिए उसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्या है। कह रहा है कि आरबीआई ने हाल ही में रेपो रेट 5.15 फीसदी से घटाकर कितने फीसदी कर दिया है। तो आरबीआई ने रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट दोनों में क्या करी है, घटाया है, दोनों को घटाया है। और ये काफ़ी अच्छी चीज़ है कि आरबीआई ने रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट को घटाया। मैंने बताया था कि रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट क्या होता है, आप लोग वीडियोस भी देख सकते हैं वो वाली, ठीक है। तो उसमें मैंने अच्छे से समझाया हुआ है। तो देखिए जो आरबीआई में रेपो रेट है 5.15 फीसदी जो था उसको घटा करके कितना कर दिया गया भाई, 4.40, ठीक है, 4.40% कर दिया गया रेपो रेट, ठीक है। तो लगभग 0.75% की जो, अ, 0.75 की घटाया गया है, ठीक है, 0.75% जो है उस उतना घटाया गया है आपके रेपो रेट को, ठीक है। और जो रिवर्स रेपो रेट है, जो रिवर्स रेपो रेट वो पहले कितना था, वो पहले था 4.90 और उसमें कितनी कमी की गई है, उसमें की गई 0.90 की कमी की गई है और वो हो गया है 4%, ठीक है। तो ये चीज़ मैंने थोड़ा सा यहाँ समझाने के लिए आपको बता दिया है कि कितना क्या है, 4.90% जो आपका रिवर्स रेपो रेट था वो अब घट के 0.90% घटा दिया गया और कितना हो गया, 4% हो गया है। और जो आपका रेपो रेट था वो 5.15 फीसदी से घटा करके कितना कर दिया गया है, 4.40% कर दिया गया है, ठीक। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं। देखिए 26 मार्च को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के द्वारा हुआ जी ट्वेंटी सम्मेलन कौन से देश ने कराया। हम लोगों ने जी ट्वेंटी दे, जो आपका जी ट्वेंटी समिट होता है उसमें कौन-कौन से देश पार्टिसिपेट करते हैं, ये सारी चीज़ें हम लोगों ने अच्छे से देखी हुई हैं। अगर आप लोगों से वो वीडियो मिस हो गई है तो उस वीडियो को देख लीजिएगा, यहाँ पे siksha diksha पे आपको वो वीडियो मिल जाएगी जिसमें आपको जी ट्वेंटी देशों को ट्रिक के माध्यम से बताया गया है कि कौन-कौन से देश हैं जो कि पार्टिसिपेट करते हैं, ठीक है। तो ये देखिए जो 26 मार्च को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए हुआ जी ट्वेंटी सम्मेलन जो कि आपका होना था सऊदी अरब में, ठीक है, सऊदी अरब ने ही कराया, लेकिन ये कैसे हुआ, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए, ठीक है, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए हुआ। पहले तो वहाँ जाके होना था, लेकिन अब कोरोना की वजह से जितनी भी चीज़ें हैं उनको जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सकता है कैसे कराया जा रहा है कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू जितनी भी मीटिंग्स वगैरह हैं वो सब ऑर्गेनाइज कराई जा रही हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए लिखा हुआ है कि किस भारतीय ई कॉमर्स को कोरोना लॉकडाउन के समय अपनी सेवाएं बंद करनी पड़ी हैं, ठीक है। तो इसका आंसर है भाई फ्लिपकार्ट।
फ्लिपकार्ट ने अभी अपने ऑफिशियल वेबसाइट पे एक मैसेज भी लिखा हुआ था कि लिखा था कि जो हमारी सेवाएं हैं वो कोरोना के चलते कुछ समय के लिए बंद कर दी गई जब तक कि आपका लॉकडाउन है, ठीक है। फिर भी जो कुछ ज़रूरी सामान है उनको लाने ले जाने का काम, जो मतलब उनको, उनके लिए जो आपकी एक वेबसाइट है वो अभी भी चालू है, जो कि है अमेज़न, ठीक है। तो अमेज़न में क्या है कि अभी भी कुछ बहुत ज़रूरी सामान ही जो है आप खरीद सकते हैं, ले सकते हैं। अदरवाइज़ फ्लिपकार्ट की बात करें तो फ्लिपकार्ट ने अपनी सेवा फ़िलहाल के लिए क्या कर दी है, बंद कर दी है, ठीक है। जब तक कि लॉकडाउन है तब तक के लिए बंद कर दी, लेकिन अमेज़ोन ने कुछ ज़रूरी सामानों के लिए छोड़ करके बाकी सेवाएं बंद कर दी, लेकिन कुछ ज़रूरी सामान जो है वो आप अमेज़ोन से अभी मंगा सकते हैं। उसके बाद देखिए लिखा हुआ है, रिलायंस फाउंडेशन द्वारा भारत का पहला कोविड नाइन्टीन सेंटर कौन से अस्पताल में बनाया गया है? तो भाई देखिए जो रिलायंस फाउंडेशन की तरफ से भारत का पहला कोविड नाइन्टीन सेंटर बनाया गया है वो बनाया गया है सेवन हिल्स हॉस्पिटल में, ठीक है। सेवन हिल्स हॉस्पिटल ये आपका कहाँ पे है? महाराष्ट्र में है, ठीक है, ठीक है, कहाँ पे है? महाराष्ट्र में है। रिलायंस इंडस्ट्रीज़ के द्वारा, रिलायंस फाउंडेशन के द्वारा बनवाया गया है और इसमें लगभग पाँच करोड़ रुपए का जो है मुख्यमंत्री को रिलायंस फाउंडेशन की तरफ से पाँच करोड़ रुपए का एक अनुदान भी दिया गया है, ठीक है, एक सहायता राशि भी दी गई है मुख्यमंत्री जो मुख्यमंत्री खाते में जो जमा की गई है, ठीक है, और वो पाँच करोड़ की अनुदान राशि है ताकि ऐसी जो बीमारी है जो कि कोरोना, वहाँ पे केसेस आपको पता है काफ़ी सारे आ रहे हैं, ठीक है, महाराष्ट्र में, तो उससे अच्छे से निपटा जा सके। और ये जो रिलायंस फाउंडेशन की तरफ से भारत का पहला कोविड नाइन्टीन सेंटर बनाया गया है सेवन हिल्स हॉस्पिटल में, ठीक है, इसमें बहुत ही ज़्यादा अच्छी सुविधाएँ रखी गई हैं, बहुत ही अच्छी तरीके की, ठीक है, तो ताकि कोविड नाइन्टीन से जल्द से जल्द लोगों से, जिन लोगों को संक्रमण हो गया या जो आइसोलेटेड हो गए हैं उन लोगों की जल्दी से जल्दी वो सही हो सके वहाँ पर। और उसमें जितनी भी स्पेशलिटी है, ठीक है, सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल है, तो बहुत ही अच्छी तरीके से सारी जितनी भी जांचें हैं या जो भी उनका एक तरीके से कह सकते हैं ना कि इलाज जो है वो अच्छे तरीके से हो सके, ठीक है। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किस भारतीय संस्थान के वैज्ञानिकों ने कोविड नाइन्टीन की जांच के लिए प्रोब फ्री डिटेक्शन एसे नाम की जो तकनीक है वो विकसित की है? तो ये तकनीक विकसित की है आईआईटी दिल्ली ने, ठीक है। आईआईटी दिल्ली ने एक तकनीक विकसित की है जो कि क्या है, कोविड नाइन्टीन की जांच के लिए प्रोब फ्री डिटेक्शन एसे, ठीक है, प्रोब फ्री डिटेक्शन एसे नाम की जो तकनीक है ये विकसित हुई है आईआईटी दिल्ली द्वारा, ठीक है। और बोला जा रहा है, एक और चीज़ भी बोली जा रही है कि पुणे द्वारा भी जो है किट जो है बना ली गई है कोविड नाइन्टीन की जांच के लिए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है और भारत कोशिश कर रहा है कि अपनी तरफ से हम जितनी ज़्यादा से ज़्यादा जो किट हैं उनको बनाएं, क्योंकि अभी तक भारत को क्या है, किट जितनी भी है वो लेनी पड़ रही है, दूसरे देशों से किट जो है वो लेनी पड़ रही है।
तो इससे क्या होगा, जो आपका प्रो फ्री डिटेक्शन ऐसे होगा, क्योंकि ये यहीं पे बन जाएगा तो इसकी लागत जो है वो बहुत ही कम आएगी और लोग इसे आराम से ले पाएंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वह पहला देश कौन सा है जिसने टोक्यो ओलंपिक्स के 2020 में हिस्सा लेने से मना कर दिया है, ठीक है। तो वो देश है भाई कनाडा, <coughs> सॉरी, तो देश है कनाडा की ये कनाडा ने टोक्यो ओलंपिक्स 2020 में हिस्सा लेने से मना कर दिया है, ठीक है। कनाडा ने टोक्यो ओलंपिक्स 2020 में हिस्सा लेने से मना कर दिया है और अब जितने हैं मोस्टली देश जो है लगभग मना ही कर देंगे और कोशिश है कि जो आपका टोक्यो ओलंपिक्स है इसको 2021 में ऑर्गेनाइज कराया जाए। आगे इस पे और भी बातचीत हो सकती है, कब होगा क्या होगा अभी कुछ भी क्लियर नहीं है, लेकिन आपका 2020 में तो ये नहीं होगा, ठीक है। चलिए उसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि केंद्र सरकार ने हाल ही में किस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर my government corona help desk की शुरुआत की है? तो देखिए ये एक नंबर है जो मैंने लिख दिया है। इस नंबर पे, इस नंबर के ये जो नंबर है, ठीक है, इस नंबर को सेव करके आप इस पे मैसेज भेज सकते हैं, जिससे कि आपको जितनी भी कोरोना के बारे में जानकारी है वो सरकार अवेलेबल कराएगी, ठीक है। तो केंद्र सरकार की तरफ से सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे, और वो प्लेटफॉर्म कौन सा है जिस पे कराया गया, व्हाट्सअप पे, ठीक है। किस पे कराया गया भाई? व्हाट्सअप पे कराया गया है, व्हाट्सअप पे कराया गया है। और ये नंबर बोला गया, ठीक है, कि इस नंबर के ज़रिए आप इस नंबर को सेव करके मैसेज जब करेंगे तो आपको कोरोना के बारे में काफ़ी सारी जो जो भी डिटेल्स हैं सरकार के पास वो सारी बताई जाएंगी, ठीक है, जितनी भी ज़रूरत बातें हैं वो बताई जाएंगी। उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है एक इम्पॉर्टेंट कि शहीद दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो शहीद दिवस जो है भाई मनाया जाता है तेईस मार्च को। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि इसी दिन तेईस मार्च के दिन ही हमारे तीन जो जवान थे, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा मतलब उन्होंने अपने देश के लिए क्या कर दी, कुर्बानी दे दी। तो उनका क्या क्या नाम था? एक आपके सुखदेव, एक आपके भगत सिंह, ठीक है, और एक आपके राजगुरु। तो तीनों को क्या किया गया था, उस दिन फांसी दी गई थी। और जिस समय फांसी दी गई थी उस समय भगत सिंह की उम्र भी मात्र तेईस वर्ष की ही थी, ठीक है। तो ये जो है शहीद दिवस ये इन्हीं की याद में मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? तेईस मार्च को मनाया जाता है, ठीक है। तो I hope आप लोगों को क्लियर हो गया होगा सारी की सारी चीज़ें, ठीक है। यहाँ पे जितने भी क्वेश्चंस थे जो कि आपके बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो आपके पूछे जा सकते हैं मार्च से रिलेटेड, अगर आपके क्वेश्चंस बनेंगे तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं यहाँ पे जितने भी दिए हुए हैं। तो I hope आप लोगों को सारे क्वेश्चंस अच्छे से समझ में आ गए होंगे। आप इसका जल्दी से स्क्रीनशॉट ले सकते हो। तो चलिए गाइज मुझे बताइएगा कमेंट में कि आपको आज की ये वीडियो कैसी लगी है, और I hope आप सबको वीडियो पसंद आई होगी। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, सबके साथ शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सीखते रहिए, पढ़ते रहिए siksha diksha के साथ।